Hello friends, welcome to my YouTube channel. हम पढ़ रहे हैं मॉडर्न हिस्ट्री में advent of Europeans in India, जो यूरोपियंस का जो आगमन हुआ इंडिया में उसके बारे में। पोर्तुगीज के बारे में हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था और डच के बारे में भी। आज हम इंग्लिश के बारे में पढ़ेंगे। Before the stabilise of the East India Company, ठीक है, East India Company stabilise होने से पहले क्या हुआ कि जो John Mandela Hall on English merchant came to India over the land route to trade with Indian merchants in 1599। तो ये बोल रहे हैं कि जो जॉन मंडेला थे वो english merchant, जो इंग्लिश व्यापारी थे वो इंडिया आए थे। वो कैसे आए थे? land route अपनाया था उन्होंने, जो धरती के रास्ते से, ठीक है। और ये जो थे क्यों आए थे इंडिया? ये जो इंडियन जो व्यापारी थे उनके साथ ये व्यापार करने ये इंडिया आए थे। और कब आए थे? 1599 में, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है कि land route से जो थे इंग्लिश जो थे वो कौन आए थे, ठीक है। तो उनका नाम है जॉन मंडेलाल, जो 1599 में इंडिया आए थे, land route से आए थे। और क्यों आए थे? इंडियन मर्चेंट्स के साथ व्यापार करने के लिए। फिर इसके बाद क्या है, the East India Company was formed by a group of merchants in 1599 known as a merchant adventure. जो East India Company formed हुई एक ग्रुप में फॉर्म्ड हुई, ठीक है, जिसका नाम क्या था? Merchants Adventures. और 1599 में ये फॉर्म्ड हुई थी, बनी थी। फिर है English East India Company was formed in 1600, ठीक है। तो East India Company कब बनी? 1600 में बनी। फिर है Captain William Hawkins. Captain William Hawkins का क्या है कि ये जो थे arrived at Jahangir court in 1609 to seek permission to open a factory at Surat. ये क्यों आए थे? ये आए थे Jahangir के कोर्ट में, ये आए थे 1609 में। ये factory Surat में एक factory ओपन करना चाहते थे, उसकी परमिशन के लिए आए थे। A farman was issued by the Jahangir permitting the English to build a factory at Surat in 1613। और Jahangir ने जो एक फरमा, फरमान इशू कर दिया था, मतलब परमिशन दे दी थी इंग्लिश, जो इंग्लिश थे इनको आ, मतलब Surat में factory ओपन करने के लिए। और Surat में कब की थी? 1613 में इन्होंने फ़र्स्ट factory इनकी ओपन हुई थी Surat में। फिर है Sir Thomas Roe. Sir Thomas Roe का क्या है, came to India was ambassador of James first to Jahangir court in 1615 to seek permission to trade in India. तो Sir Thomas Roe जो थे इंडिया आए थे जेम्स सेकंड के जो राजदूत बन के, और ये आए थे Jahangir के कोर्ट में 1615 में। और ये भी जो थे परमिशन लेने आए थे Jahangir से इंडिया में व्यापार करने की।
फिर है first factory was built at Surat. जो फर्स्ट factory जो बनी सूरत में, सूरत बाद में क्या हुआ कि Surat was replaced by the Bombay acquire from Charles second on lease. इस जो चार्ल्स सेकंड ने जो है, पहले तो क्या हुआ कि सूरत को जो है रिप्लेस कर दिया गया Bombay से, बाद में चार्ली, चार्ल्स सेकंड ने जो है इसको लीज पे ले लिया और इसका Headquarter कहाँ बना, वेस्टर्न कोस्ट इन 1687 में। फिर इसके लास्ट इसमें क्या है कि Gerald Aungier जो फ़र्स्ट गवर्नर थे इंग्लिश के, कब इनका टाइम पीरियड आपने याद रखना है 1669 टू 1677 इसका टाइम पीरियड है। तो आपने जो है अपने नोट्स इनके साथ साथ में बनाने हैं, इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। हमने क्या पढ़ा इसमें कि इंग्लिश के जो फर्स्ट कौन आए थे, जो land route से आए थे, जॉन मन, जॉन मंडेला हॉल। फिर ये क्यों आए थे इंडिया, फर्स्ट जो ग्रुप बना था East India Company का फॉर्म्ड हुआ था, वो कौन सा ग्रुप का नाम क्या है, merchant adventures. First factory कब बनी थी इंग्लिश की, 1600 में बनी थी। फॉर जो Captain William Hawkins थे वो Jahangir के कोर्ट में आए थे, 1609 में आए थे, परमिशन लेने के लिए आए थे। फ़र्स्ट factory Surat की कहाँ बनी, 1613 में बनी, सूरत में बनी इंग्लिश की फ़र्स्ट factory. फिर सर थॉमस आए, सर थॉमस ने भी ये क्यों आए, ये राजदूत बन के आए जेम्स सेकंड के, और ये भी Jahangir के कोर्ट में आए, मतलब trade India में व्यापार करने के लिए। फिर इसके बाद क्या हुआ कि सूरत को रिप्लेस कर दिया गया Bombay से। फिर चार्ल्स सेकंड ने इसको लीज पे ले लिया, ठीक है। और फ़र्स्ट गवर्नर जो थे इंग्लिश के, इनके फ़र्स्ट गवर्नर कौन थे, Gerald Aungier, ठीक है। ये चीज़ें आपने याद रखनी है, साथ में अपने नोट्स में ये सारी चीज़ें लिखनी है। 1639 obtained Madras from Raja of Chand, uh, Chandragiri with permission to build a fortified factory. 1639 में जो है Madras को ऑब्टेन कर लिया, हासिल कर लिया राजा ऑफ chandragiri से, जो chandragiri के राजा थे। फिर उनके उसके साथ जो है इन्होंने एक परमिशन भी ले ली एक फोर्टिफाइड factory बनाने की, और इन्होंने एक factory बनाई Fort ST George के नाम से। In 1690 Job Charnock establish factory at Sutanati. 1690 में जॉब कैनॉक ने जो एक factory बनाई सुतानती में। Zamindari of three villages of Sutanati, Kalikata, Gobindpur was acquire by British in 1698. 1698 में जो है इन जो इन तीन विलेजेस की जमींदारी है वो ब्रिटिशरों ने हासिल कर ली। These villages later grew into the Calcutta. ये सारे विलेजेस थे बाद में ग्रू हुए कोलकाता के नाम से। Factory at Sutanati was fortified in 1696. 1696 में जो ये सुतानती की factory है कंप्लीट हो गई, तैयार हो गई, मतलब एक फोर्टिफाइड कंप्ली का मतलब ये फोर्टी पूरी एक फोर्टिफाइड जो है factory बन गई, ठीक है। And this new settlement was ये जो पूरी ये नई सेटलमेंट हुई ये हुई फोर्ट विलियम के नाम से इन 1700 में।
इसके बाद सोलह सौ चौरानवे में क्या हुआ कि जो इंग्लिश ब्रिटिश इंग्लिश पार्लियामेंट थे उन्होंने एक रेजोल्यूशन पास किया जिसमें जो इंग्लिश मैन थे, जितने भी इंग्लिश मैन थे उनको जो है इक्वल राइट्स दे दिए व्यापार करने के ईस्ट में। सोलह सौ सतारह में जॉन सुरमन ने जो है रॉयल फरमान हासिल किया, एक मुगल एम्पायर था फर्रुखसियार उनसे, ठीक है, एक रॉयल फरमान हासिल कर लिया। और इस फरमान को किस नाम से जाना गया? Magna Carta of the British rule in India. फिर है it gives large concession of the company, इसमें जो है लार्ज काफी बड़ा, बड़ा जो है कंसेशन दिया गया कंपनी को। फिर है सतारह सौ आठ में क्या हुआ, अंडर द टाइटल ऑफ, ये जो थी आ, बाद में ये टाइ, किस टाइटल से सतारह सौ आठ में इसमें टाइटल दिया गया United Company of Merchants of England trading to the East Indies. This new company continue it existing till अठारह सौ अट्ठावन। और ये जो नई कंपनी थी ये जो है अठारह सौ अट्ठावन तक कंटिन्यू रही। इसी के साथ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ जल्दी से आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जितनी भी जब भी मैं नई वीडियोस अपलोड करूं आपकी तक उसकी नोटिफिकेशन ज़रूर जाए और अपनी फीडबैक जो है कमेंट सेक्शन में भी ज़रूर दें। Thank you.